हेलो, जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है Chandra Classes Prayagraj में और मैं हूं आपके साथ सौरभ यादव। तो आज हम बात करेंगे भूगोल विषय के बारे में। और देखिए जीएस में भूगोल, मैं बता दूं कि जीएस में भूगोल जहां जहां पूछा जाता है, जीएस में भूगोल जहां जहां पूछा जाता है सबकी बात करेंगे। मतलब कोई भी एग्जाम आप दो, जरूरी नहीं है कि आप जीएस जिसमें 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 जीएस आता है और जीएस के साथ साथ भूगोल पूछा जाता है। इतना बेहतरीन तरीके से तैयार करेंगे, इतना सिस्टमेटिक तैयार करेंगे, अगर आप नोट बनाएंगे तो ये कहता हूँ यहाँ से अगर क्वेश्चन आएगा तो एक भी क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे, ठीक है। जितने फैक्ट बताऊंगा, जितने कॉन्सेप्ट बताऊंगा, सब एक साथ तैयार करेंगे और बहुत मज़ा आने वाला है। आइए शुरू करते हैं, ठीक है, आइए शुरू करते हैं, ठीक है, आइए शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या है, कैसे है। देखिए सबसे पहले हम भूगोल में, देखिए भूगोल विषय में आपको दो तीन चीज़ें ध्यान में रखनी है कि इस जीएस वाले पोर्शन में जो भूगोल आप पढ़ेंगे, इस भूगोल में दो भूगोल पढ़ना है जो मेजर पोर्शन होता है किसी भी कंपटीशन का। एक होता है विश्व का भूगोल पढ़ना होता है आपको, ठीक है, और एक होता है भारत का भूगोल, एक होता है भारत का भूगोल। तो हम जो पोर्शन शुरू कर रहे हैं, जो आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूं, वो हम पढ़ेंगे भारत भूगोल के बारे में। भारत भूगोल के बारे में एकदम बेसिक से चलेंगे, एकदम छोटी छोटी चीज जानकारी को लेके चलेंगे, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन आपसे छोटी छोटी जानकारियों से पूछे जाते हैं, ठीक है। क्या होता है, कैसे होता है, और ये विश्वास बनाए रखिएगा कि अगर इतना आप पढ़ के जाएंगे, इतना नोट बना के जाएंगे तो आपको क्वेश्चन बाहर नहीं आने वाले। कारण क्या है कि जो पिछली क्लासेस चली हैं, अभी तो ये पहला बैच है जो ऑनलाइन आ रहा हूँ आप लोगों के साथ, जो पिछले मैंने ऑफलाइन बैचेस पढ़ाए थे, अभी पीछे यूपी टेट का खैर तो वो एग्ज़ाम कैंसिल हो गया, लेकिन जब अगर एग्ज़ाम कैंसिल नहीं होता था तो हूबहू पंद्रह क्वेश्चन ऐसे थे जो सिर्फ नोट से मिले थे, ठीक है, एकदम हूबहू। मतलब लड़के अगर आप पूछेंगे तो वो तुरंत बता देंगे कि हाँ पंद्रह क्वेश्चन ऐसे थे जो एकदम हूबहू मिले थे। पंद्रह से वो तो ज़्यादा बता रहे थे, मैं खैर कम बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी तो ये समझ लीजिएगा कि ऐसे क्वेश्चन है हूबहू, और बाकी जो मिले थे वो थोड़ा कट वेस्ट कट वेस्ट करके थे। तो ऐसे ही हम जीएस पढ़ेंगे और बहुत बेहतरीन तैयारी करेंगे, ठीक है। तो ये कुछ सामान्य जानकारी थी। तो हम भूगोल के बारे में जो तैयारी करेंगे वो भारत भूगोल के बारे में पढ़ेंगे, आखिर भारत भूगोल के संबंधित क्या क्या जानकारी हमारे पास होनी चाहिए। पहली बात एक चीज़ समझेंगे, यहाँ पे मैप लगा है और भूगोल पढ़ रहे हैं तो बिना मैप के भूगोल मत पढ़िएगा, और बिना मैप के भूगोल पढ़ेंगे तो बस वही चीज़, बिना पानी के मछली वाली बात हो जाएगी। तो अगर भूगोल पढ़ रहे हैं तो बिना मैप के मत पढ़िएगा। इसलिए मैं जितने भी क्लासेस पढ़ाऊंगा सब मैप पे पढ़ाऊंगा, बाकी आपका लिखना और पढ़ना आपका काम है, तो प्लीज़ चलिए। तो देखिएगा, सबसे पहले शुरुआत करते हैं कि आखिर भारत के चीज़ों के बारे में समझते हैं। देखिए, भारत यहाँ पर धरातल है, ये वाला हिस्सा धरातल है, ठीक है। भारत के इस तरफ धरातल है, इस तरफ धरातल है, लेकिन इन दोनों तरफ अगर यहाँ पे बात करेंगे, अगर इस वाले क्षेत्र में बात करेंगे और इस वाले क्षेत्र में बात करेंगे तो दोनों जगह क्या है, जल है। यहाँ पर भी जल है और यहाँ पर भी जल है, और इसके नीचे अगर श्रीलंका वाले क्षेत्र में बात करेंगे तो यहाँ पर भी जल है। तो भूगोल की भाषा में अगर बात करेंगे, कोई ऐसा भूभाग, कोई ऐसा भूभाग, कोई ऐसा भूभाग जैसे ये वाला क्षेत्र है, यहाँ से ठीक, ये वाला भूभाग तीनों तरफ जल से घिरा हुआ है, इस बात को समझेंगे। जो भारत का प्रायद्वीपीय क्षेत्र है, इसको प्रायद्वीपीय क्यों कहते हैं ये बता देते हैं उसके बाद। देखिए यहाँ पर आप मिले, आपको मिलेगा बंगाल की खाड़ी, यहाँ पे मिलेगा अरब सागर, यहाँ पे मिलेगा अरब सागर, और नीचे मिलेगा आपको, देखिए यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा अरब सागर, यहाँ पे मिलेगा अरब सागर, ठीक, अरब सागर नहीं दिख रहा, अरे नहीं दिख रहा है, ये भी समस्या है। चलिए ठीक है, मैं वापस से लिख देता हूँ, परेशान मत होइएगा। <clears throat> ये वाला हिस्सा है अरब सागर, अरब सागर, ठीक है। तो ये एक जलराशि ये हो गई, और इधर आएंगे तो इस साइड देखेंगे, इधर है बंगाल की खाड़ी, इधर है बंगाल की खाड़ी, बंगाल की खाड़ी, तो ये भी एक जलराशि है। और यहाँ पे देखेंगे तो हिंद महासागर है, एच एम का मतलब मैं लिख रहा हूँ हिंद महासागर है। अब देखेंगे तो भूगोल में एक परिभाषा हो, ये होती है कि अगर कोई भूभाग तीन तरफ से जल से घिरा हुआ है तो उसे प्रायद्वीप बोलते हैं। इसलिए इस वाले क्षेत्र को बोलेंगे प्रायद्वीप। क्या बोलेंगे? प्रायद्वीप। इसको क्या बोलेंगे? प्रायद्वीप। अब सीधा इस बात को समझेंगे। इसलिए भारत एक प्रायद्वीपीय देश है। क्या है? भारत एक प्रायद्वीपीय देश है। कारण क्या है कि इधर भी जल है और इधर भी जल है और नीचे कोई भी धरातल जो तीनों तरफ से जल से घिरा हो उसे प्रायद्वीप कहा जाता है। तो भारत क्या है एक, समझेंगे, भारत एक क्या है? प्रायद्वीप है। ठीक है, पहली चीज समझ में आई, भारत एक प्रायद्वीप है। दूसरी चीज समझिए, जो आपको बेसिक जानकारी होनी चाहिए, नहीं तो अगर बेसिक जानकारी भी नहीं है तो फिर भूगोल पढ़ने का मतलब तो खराब है ना। तो एक चीज समझ आएगी, भारत को प्रायद्वीप क्यों कहते हैं कि कोई भी धरातल होगा जो तीनों तरफ से जल से घिरा होगा उसे हम प्रायद्वीप बोलेंगे। अब दूसरी बात आइए, देखिए इस प्रायद्वीप में, भारत वाले इस प्रायद्वीप में आपको मिलेंगे 28 राज्य मिलेंगे, वर्तमान की बात कर रहा हूं, और 8 केंद्र शासित प्रदेश मिलेंगे। तो ये भी आप याद रखेंगे। अब दूसरा क्वेश्चन, अब आगे आगे धीमे धीमे चलेंगे, एकदम परेशान होने की जरूरत नहीं। आज पहली क्लास है तो थोड़ा पेशेंस बनाए रखेंगे, एक दिन में घोर के पीने में मजा नहीं आएगा, धीमे धीमे रसो रस रसे रस पीजिएगा तब ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। चलिए, तो आपने ये समझा कि प्रायद्वीप होता है, इसमें 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित हैं। अब आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा, बाबू इसका क्षेत्रफल बताओ तो कितना होगा। अब क्षेत्रफल की बात हो गई, ये, ये वाला पूरा हिस्सा यहाँ से लेके ये वाला जितना दिख रहा है, मतलब यहाँ से यहाँ, मतलब पूरा अगर पूछे तो कितना है, तो आप बताएंगे क्षेत्रफल है बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, ठीक है। ये इसका क्षेत्रफल है, याद रखेंगे। देखिए अगर ये छोटी छोटी जानकारी है लेकिन आप याद रखेंगे, अगर याद नहीं रखेंगे तो काम खराब हो जाएगा, क्योंकि ऐसे ही पूछ लेता है। अब दूसरा क्वेश्चन बनता है कि जो ये क्षेत्रफल है विश्व के क्षेत्रफल से, विश्व का जितना क्षेत्रफल है उसका कितना प्रतिशत है, तो उसका दो दशमलव चार प्रतिशत है, उसका दो दशमलव चार प्रतिशत है, पूरे विश्व के क्षेत्रफल का दो दशमलव चार प्रतिशत है। चलिए अब ये आगे आइए, कुछ और चीजें बताता हूं। देखिए अगर विश्व की क्षेत्रफल की बात करेंगे तो विश्व में सबसे ज्यादा क्षेत्रफल किसका है, पहला स्थान किसका है, दूसरा स्थान किसका है, तीसरा किसका है, चौथा किसका है, पांचवा किसका है, छठवां किसका है, सातवां किसका है और आठवां किसका है, ठीक है। ये चीजें भी आपको जाननी जरूरी है, क्योंकि अगर आप ये बात नहीं जानेंगे तो काम खराब कर देंगे, ठीक है। तो एक ट्रिक है, मैं बता रहा हूं आपको, एक ट्रिक है। क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे आर, यहाँ पे लिखेंगे के, दिख रहा है, हाँ ठीक है। यहाँ पे आर के लिखेंगे, यहाँ पे सी लिखेंगे, यहाँ पे यू लिखेंगे, आर के सी यू, ठीक है। कोई दिक्कत परेशानी, आर के सी यू, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, आर के सी यू. अब लिखेंगे बी ए बी ए, ठीक है। ये हो गया नाम। अब इसका मतलब समझिए, क्योंकि देखिए कुछ ऐसे फैक्ट होते हैं जिनको आपको रटना ही है, तो ये आपको रटना ही है। अब कैसे करेंगे इसको, अगर स्पीड मैं स्लो पढ़ा रहा हूँ तो आप अपने यहाँ से स्पीड बढ़ा लेंगे, काम हो जाएगा आपका। अब आइए यहाँ, यहाँ की बात क्या है, यहाँ पे आपको मिलेगा रूस। क्या मिलेगा? रूस। आर का मतलब रूस, दिख रहा है बहुत सही। के का मतलब मिलेगा कनाडा, के का मतलब कनाडा दिख रहा है। सी का मतलब आप कहेंगे चीन की बात हो रही। यू का मतलब कहेंगे यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। बी का मतलब कहेंगे ब्राजील, ठीक है। बी का कोई दिक्कत परेशानी? बी का मतलब कहेंगे ब्राजील। अब ब्राजील के बाद किसका नंबर आता है? अब यहाँ आइए, ए का मतलब कहेंगे ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, दिख रहा है साहब, कोई दिक्कत तो नहीं है ना? नहीं, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। बी का मतलब अब अ, ऑस्ट्रेलिया, ए का मतलब अब देखिए यहाँ पे सातवें नंबर पे बी का मतलब है भारत, इंडिया, और आठवें नंबर पे ए का मतलब आएगा अर्जेंटीना। क्या आएगा? अर्जेंटीना। क्या आएगा? अर्जेंट अर्जेंटीना, ठीक है, अर्जेंटीना। अब ये याद होना चाहिए, देखिए सबसे ज़्यादा विश्व में जो सबसे बड़ा देश है जहाँ की क्षेत्र, जहाँ जिसका क्षेत्रफल सबसे ज़्यादा है वो है रूस। दूसरे नंबर पे कनाडा, तीसरे पे चीन, चौथे पे यूएसए, पांचवें पे ब्राज़ील, छठवें पे ऑस्ट्रेलिया, और देखिए सातवें स्थान पे, सातवें स्थान पे अपना भारत है, सातवें स्थान पे अपना भारत है। तो आपको याद रखना है कि क्षेत्रफल के मामले में विश्व में भारत का स्थान चौथा स्थान है, सातवां स्थान है, सातवां स्थान है। और पूरे विश्व के क्षेत्रफल का है वो कितना प्रतिशत है? दो दशमलव चार प्रतिशत भारत का क्षेत्रफल है। ये तो क्षेत्रफल के मामले में बात हो गई। अब कुछ और मामले में बात करते हैं, समझिएगा, कुछ और मामले में जैसे बात करेंगे, ठीक है, कुछ और मामले में बात करते हैं। यहाँ आइए, अब कुछ चीज़ों की, जैसे अगर हम जनसंख्या की बात करें, देखिए ये फैक्चुअल क्वेश्चन है, मैं इसलिए आज एकदम शुरुआत से आपको बता रहा हूँ क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जहाँ बहुत कंफ्यूजन होता है, ऐसे क्वेश्चन है जहाँ पे आपको बहुत परेशानी होती है, इसलिए बता रहा हूँ। तो जनसंख्या की बात करेंगे, विश्व में सबसे ज़्यादा जनसंख्या कहाँ की है? हाँ ठीक है, बढ़िया, कोई दिक्कत परेशानी। अगर जनसंख्या की बात करेंगे, देखिए हमारा पड़ोसी है एक जिसका नाम है चीन। देखिए वहां पे किस स्थान पे है, यहाँ पे है। जनसंख्या के मामले में देखेंगे चीन सबसे ज्यादा है। अगर चीन सबसे ज्यादा तो हम पीछे कहाँ रहने वाले हैं, तो हम आएंगे दूसरे नंबर पे कौन आएगा? भारत। दूसरे नंबर पे कौन आएगा? भारत। अब दूसरे नंबर पे अगर भारत है तो तीसरे नंबर पे कौन पीछे रहने वाला है? तीसरे नंबर पे आएंगे तो यूएसए, इंडोनेशिया, यूएसए, ठीक है। और चौथे नंबर पे जाएंगे तो मिलेगा इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, ठीक है, अगर पूछे पांचवें नंबर पे तो पड़ोसी <laughs> तो पड़ोसी पड़ोसी का मतलब पाकिस्तान, पाक। ठीक है, तो ये जनसंख्या की दृष्टि से हो गए, जनसंख्या की दृष्टि से। अब समझे, सब पहले स्थान पे कौन सा है? चीन। देखिए ये फैक्चुअल मैं इतना धीमे धीमे इसलिए बता रहा हूँ, कारण क्या है कि अगर नहीं तो आप खराब कर देंगे मामला, इसलिए मैं इतना आराम से और धीरे धीरे पढ़ा रहा हूँ, नहीं तो आप काम खराब कर देंगे। ठीक है, तो पहले स्थान पे क्या है? चीन। दूसरे स्थान पे क्या है? भारत। तीसरे स्थान पे यूएसए, चौथे स्थान पे इंडोनेशिया, पांचवें स्थान पे पाकिस्तान। ये जनसंख्या के मामले में है। तो जनसंख्या के मामले में हम दूसरे स्थान पे हैं, जबकि क्षेत्रफल के मामले में हम तीसरे स्थान पे हैं, सातवें स्थान पे हैं। ठीक है बाबू, कोई दिक्कत परेशानी, कोई दिक्कत परेशानी है या फिर नहीं? आगे चलें, आगे चलें, बोलिएगा जल्दी। ठीक है, अब एक क्वेश्चन और आपसे पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन और ये पूछा जाएगा कि जैसे जो चलिए ठीक है, अगर ये पूछे कि कितने प्रतिशत जनसंख्या भारत में निवास करती है, तो सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत जनसंख्या पूरे विश्व की भारत में निवास करती है। सही चल रहा है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं है, बढ़िया, हाँ ठीक है, नोट करिए, नोट करिए, हाँ ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं। चलिए आगे आइए। देखिए नोट जितना बेहतरीन बनाएंगे उतनी बढ़िया पढ़ाई होगी, क्योंकि जितना बढ़िया नोट रहेगा एग्जाम के समय में रिवीजन करने में उतनी आसानी हो जाती है। ठीक है, ये तो सामान्य जानकारी हो गई, फैक्चुअल जानकारी हो गई कि पूरे विश्व में जनसंख्या के मामले में हम दूसरे स्थान पे हैं, क्षेत्रफल के मामले में सातवें स्थान पे हैं। अगर क्षेत्रफल के मामले में करेंगे तो दो दशमलव चार प्रतिशत हमारा क्षेत्रफल है भारत का, जबकि जनसंख्या कितना निवास करती है, सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। ये तो फैक्चुअल क्वेश्चन हो गया। अब आते हैं मेन मुद्दे पे, जहां से क्वेश्चन आपको अब ये जानना ही जानना है। ठीक है, इसको मिटा दें, चलिए नहीं मिटाएंगे तो सब कहेंगे बारह तक लिखे देंगे, नहीं स्क्रीन शॉट आउट मान लीजिएगा जो समझ में आएगा। ठीक है, अब इस बात को समझेंगे। ये आपको दिख रहा होगा, पूरा मैप दिख रहा होगा भारत का। अब इस भारत वाले मैप पे आते हैं। ठीक है, इसे मिटाते हैं और इसको बीच में लाते हैं, इसको लाते हैं बीच में। अब ये बीच में आ गया, अब सही है, अब ज्यादा समझ में आएगा। अब ज्यादा क्या समझ में आएगा, चलिए शुरू करें। ठीक, ये दिख रहा है आपको भारत दिख रहा होगा। देखिए इसको शायद बॉर्डर लाइन नहीं दिख रही होगी इसकी, इसलिए बॉर्डर लाइन बना देते हैं।
ठीक है, देखिए बाबू, अगर बिना मैप के पढ़े पढ़ेंगे भूगोल ना तो एक को याद नहीं होगा, भूल जाएंगे, याद करेंगे भूल जाएंगे, इसलिए मैप होना सबसे ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, अब भारत दिख रहा होगा, हाँ अब दिख रहा है। ठीक है, अब एक एक चीज़ों के बारे में जानकारी। सबसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है? भारत का सबसे, देखिए सबसे उत्तर में है तो इसका मतलब ये भारत का सबसे उत्तरी बिंदु है। अगर भारत का सबसे उत्तरी बिंदु पूछे, अभी बिंदु के बाद नाम पूछने की बात कर रहा हूं तो ध्यान रखिएगा, तो क्या नाम रखेंगे? इंदिरा काल। इंदिरा काल, यहां तक तो समस्या नहीं आ रही होगी, इंदिरा काल। ठीक है, तो अगर ये सबसे उत्तरी है तो मुख्य भूभाग का सबसे दक्षिणी तो भी तो होगा, मुख्य भूभाग का सबसे दक्षिणी तो होगा। अब सबसे दक्षिणी देखिए ये है तमिलनाडु, तमिलनाडु के नीचे देखेंगे यहाँ पे एक स्थान है जिसका नाम है कन्याकुमारी। क्या नाम है? कन्याकुमारी। ठीक है, इसका नाम है, अरे क्या हो गया इसे, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ये सब चला गया। हम्म, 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 एक मिनट एक मिनट रुक जाइए, यही तो समस्या है इसमें, ध्यान नहीं रखेंगे तो गायब हो जाएगा सब पिक्चर में। एक मिनट, क्योंकि बिना उसके काम नहीं चलने वाला है। ठीक है, इसलिए एक मिनट का समय दीजिएगा, ये गड़बड़ हो गया, मिल गया। ओके ठीक है, आ गया आ गया आ गया आ गया, चलिए ये आ गया, बस गड़बड़ा गया <laughs> हमसे ही गड़बड़ा गया। रुकिए रुकिए, इसका बैकग्राउंड चेंज कर लेते हैं तो ज़्यादा सही रहेगा, अब आपको ज़्यादा दिखेगा। ठीक है, चलिए आइए, अगर थोड़ा सा हो गया होगा तो आसान मत होइएगा। चलिए आइए शुरू करते हैं। ठीक है, ये है भारत, इसका बॉर्डर लाइन थोड़ा जल्दी बनाते हैं, कारण क्या है कि क्योंकि अगर जल्दी, क्योंकि पीछे भी ज़्यादा टाइम दे दिए है ना, इसलिए। चलिए ये है भारत। अब इसके बारे में हम अध्ययन कर रहे थे तो हम लोग पहुंचे थे कि इसका उत्तरी बिंदु हम बता दिए थे, वो सबसे उत्तरी बिंदु इसका क्या है? इंदिरा कॉल।
इंदिरा कॉल, ये बता दिए थे, ठीक है। अब यहाँ पे हम बताए थे कि ये वाला हिस्सा तमिलनाडु, तमिलनाडु के नीचे एक हिस्सा है जिसको बोलते हैं कन्याकुमारी। क्या बोलते हैं? कन्याकुमारी। अब इस कन्याकुमारी को बोलते हैं, ये भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है, लेकिन भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है और ये मुख्य भूभाग का है, मुख्य भूभाग का। अगर क्वेश्चन पूछे कि मुख्य भूभाग का सबसे दक्षिणतम बिंदु कौन सा है तो क्या बताएंगे? कन्याकुमारी। अब आइए, अगर सब कुछ लिया तो यहाँ पे गुजरात में, गुजरात में सबसे पश्चिमी पड़ेगा, अभी बता रहे हैं कैसे कैसे, बस लिखते जाइएगा। इसका नाम है गौर मोता, या फिर इसी को कहते हैं गुहार मोती। क्या नाम है? गुहार मोती, या इसी को लिखता है सर क्रिक। इतने नाम लिखता है गुजरात का, ठीक है। ये वाला हिस्सा गुजरात का है। आइए यहाँ पे ये है अरुणाचल प्रदेश, और अरुणाचल प्रदेश के इस हिस्से को कहते हैं कि बी थू, ठीक है, के बी थू। अब हमें ये पता चल गया है कि आखिर सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है, सबसे दक्षिणी, सबसे पश्चिमी और सबसे पूर्वी बिंदु कौन सा है। तो अगला क्वेश्चन यहीं से बनेगा कि सबसे उत्तरी और सबसे दक्षिणी बिंदु को अगर मिला दिया जाए तो इसके बीच की दूरी कितनी है। क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि सबसे भारत के सबसे उत्तरी बिंदु और सबसे दक्षिणी बिंदु को अगर मिलाएंगे तो दूरी कितनी है, तो लिखेंगे तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। कितनी है? जैसे ऐसे समझ लीजिए, ये भारत का सबसे उत्तरी, ये सबसे दक्षिणी, तो बीच की दूरी कितनी है? तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर, ठीक है। ये तो ये वाला हो गया। अगर वो कहे सबसे पश्चिमी बिंदु और सबसे पूर्वी बिंदु, सबसे पश्चिमी बिंदु और सबसे पूर्वी बिंदु के बीच की दूरी कितनी है, तो, तो इसे बताएंगे, ये है अगर दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। कितना है? दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। मतलब सबसे पश्चिमी और सबसे पूर्वी बीच की दूरी अगर निकालेंगे आएगा दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर। बात समझ में आई? कोई दिक्कत परेशानी नहीं? तो दो चीज समझ में आई। अब और क्वेश्चन इसी को डेवलप करता चला जाएगा, ठीक है। अब वो कैसे डेवलप करेगा इस चीज को, इतनी चीज अगर समझ में आई है तो बोलेंगे आगे चलेंगे, ठीक है, आगे चलें, हाँ ठीक, आइए आगे, ठीक है, ये हो गया।
और क्या पूछेगा, एक एक बिंदु पर बहुत आराम से चर्चा करेंगे, बहुत जल्दी नहीं, जल, जल्दी आएंगे तो फिर जल्दी का काम शैताने का होता है और फिर काम खराब हो जाता है। अब आइए देखिए, हमें ये जानना है कि आखिर जैसे कोई भी आ, हमारा ऐसे मान लीजिए ये खेत है, तो हम ये जानते हैं ना कि एक चीज़ बताइएगा, इस खेत में इस खेत में कोई न कोई पश्चिम वाला बॉर्डर होगा, कोई न कोई पूर्वी वाला बॉर्डर होगा, कोई न कोई उत्तरी वाला बॉर्डर होगा और कोई न कोई दक्षिणी वाला बॉर्डर होगा। ऐसे ही मेड़ तो होगी, अब बिना मेड़ खेत करेंगे तो दूसरे में घुस जाएंगे जाके, ठीक है। तो ऐसे ही भारत का भी काम है कि भारत का भी कहीं न कहीं मेड़ होगी ना, उसी मेड़ के बारे में चर्चा करेंगे। क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए, ठीक है। अभी जब हम उत्तरी सबसे पूर्वी वाला वो बिंदु बता दिए हैं तो उसी के आगे वाली बात करेंगे, ठीक है बाबू, परेशान नहीं होना, एकदम परेशान नहीं होना। अब देखिए बात करेंगे, देखिए एक लाइन है जिसको हम देशांतर बोलते हैं, एक लाइन है देशांतर, ये यहाँ से जाती है एक लाइन, और एक देशांतर है जो यहाँ से जाता है, ठीक है। एक लाइन यहाँ से जाती है, दूसरा लाइन यहाँ से जाती है। और अगर ये तो देशांतर हो गया, ये देशांतर अभी हम बता रहे हैं बाबू, एकदम परेशान मत होइएगा, परेशान होंगे तो काम खराब हो जाएगा। यहाँ से देखेंगे एक लाइन जाती होगी इसे ऊपर से, इसको बोलते हैं अक्षांश, इसको क्या बोलेंगे, अक्षांश। और अगर नीचे से भी ऐसे कोई लाइन जाती होगी यहाँ से ऐसे टच करके, तो बोला जाता है क्या, अक्षांश। अब अक्षांश और देशांतर का कॉन्सेप्ट समझिएगा, अक्षांश और देशांतर का कॉन्सेप्ट समझिएगा। पहले इसको समझाने से पहले कुछ बताना है, वो आइए उसको समझाते थे। देखिए ये हमारी पृथ्वी है, ऐसे ही गोला टाइप, थोड़ा सा गोला नहीं है, चपटी है। अगर ये वाला हिस्सा को बोलते हैं उत्तरी ध्रुव, क्या बोलते हैं, उत्तरी ध्रुव, और इस वाले हिस्से को बोलते हैं दक्षिणी ध्रुव, ठीक है। नीचे वाला दक्षिणी ध्रुव, उत्तरी वाला उत्तरी ध्रुव। अगर हम उत्तरी ध्रुव से समझेंगे, अगर हम उत्तरी ध्रुव से दक्षिणी ध्रुव को मिलाते हुए ऐसे ही रेखा खींच रहे हैं ऊपर से नीचे, मतलब खड़ी पाई, अगर हम खींच रहे हैं इस तरीके से रेखा, तो इसे ही हम बोलते हैं देशांतर। क्या बोलते हैं, इसे ही हम बोलते हैं देशांतर, जो हमने भारत पे खींची थी। अब एक चीज और समझ लीजिए यहीं, अगर हम अगर हम कोई बीच से लाइन खींच दें, ऐसे बीच से अगर लाइन खींच दें, ठीक है, दिख रहा है, हाँ ठीक है, दिख तो रहा, कलर नहीं अच्छा है ना, कुछ बढ़िया का कलर ले लें, चलिए नीला ले लेते हैं। देखिए यहाँ से बीच से अगर एक लाइन खींच दे तो पट लाइन, इसको बोलते हैं जीरो अंश अक्षांश। क्या बोलते हैं, जीरो अंश अक्षांश, या इसी को बोलते हैं भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा, या इसी को बोलते हैं विषुवत रेखा, विषुवत रेखा। परेशान मत होइए जल्दी। तो अगर पृथ्वी पर जो जितनी भी पट लाइनें आप खींच सकते हो, जितनी भी खींच सकते हो, उसे हम क्या बोलेंगे? अक्षांश बोलेंगे। तो अक्षांश और देशांतर का मतलब समझ में आया है? अब एक चीज और यही समझ लीजिएगा, क्या समझाना है। अक्षांश देशांतर का मतलब समझ में आएगा तो एक चीज और समझिएगा। मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी, ठीक है, ये है उत्तरी ध्रुव, ये है दक्षिणी ध्रुव। एक लाइन ऐसी होगी जो जीरो अंश देशांतर बोली जाएगी, जीरो अंश देशांतर, ठीक है, जीरो अंश देशांतर होगी एक लाइन। अब ये जीरो अंश अगर देशांतर है तो उसको समझिए, इसके इधर अगर जाएंगे तो आपको ईस्ट मिलेगा, ईस्ट का मतलब पूरब, ठीक है बाबू। अगर इसके पश्चिम में जाएंगे तो वेस्ट मिलेगा, वेस्ट का मतलब पश्चिम, पश्चिम, ठीक है। अगर इधर जाएंगे तो टाइम प्लस होगा और अगर इधर जाएंगे तो टाइम माइनस होगा। कारण क्या है कि हमारी पृथ्वी, हमारी पृथ्वी जो घूमती है कुछ इस दिशा में घूमती है, मतलब इस दिशा में, मतलब एंटी क्लॉकवाइज। हमारी पृथ्वी जो इस दिशा में घूमती है एंटी क्लॉकवाइज, जिसके कारण ये वाला हिस्सा पहले पहुंचेगा, मतलब इस वाले हिस्से में सूरज पहले निकलेगा। अगर इस वाले में निकलेगा तो फिर इधर जैसे जैसे आते जाएंगे लेट होता चला जाएगा, तो जीरो के बाद आ जाएंगे तो उलट जाएगा, चौबीस दिन हो जाएगा, ठीक है। अरे चौबीस दिन नहीं, सॉरी चौबीस घंटा, मतलब एक दिन हो जाएगा। अब अगर इस लाइन के इधर है तो आप ईस्ट में हैं, पूरब में हैं, और इस लाइन के इधर है तो आप वेस्ट में हैं। तो हमारे यहाँ से जो देशांतर की मैं बात कर रहा था, यहाँ आइए। अब ये देखिए, अगर ईस्ट में है तो ये जो देशांतर है जो गुजरात से होके जाता है वो कितना देशांतर है, ठीक है। यहाँ वाला जो हिस्सा है, इस ये वाली लाइन जो आपको दिख रही है जो गुजरात से टच होके जाती है, तो ये है अड़सठ अंश सात मिनट। कितना है? सिक्सटी एट अंश सात मिनट। ये क्या है? आपका पश्चिमी देशांतर है, ठीक है। आइए पूर्वी जो लाइन ये जाती है इसे क्या बोलेंगे? सत्तानवे अंश पच्चीस मिनट, पच्चीस मिनट। ये पूर्वी देशांतर हो गया, दिख रहा है? हाँ ठीक है, दिख रहा है। अब आइए अक्षांश की बात कर लेते हैं। ये जो जी यहाँ वाला दिख रहा है ना कन्याकुमारी, जहां हम कन्याकुमारी बताए थे, ठीक है, कोई दिक्कत परेशानी नहीं, सही सही चल रहा है। तो यहाँ वाला जो स्थान है ये वाला, ये है आठ अंश चार मिनट, ध्यान रखेंगे आठ अंश चार मिनट, जिसको हम कन्याकुमारी बताए थे। अब अगर इसी के ऊपर जाएंगे यहाँ पे, जहां पे इंदिरा कॉल बताए थे, यहाँ का है सैंतीस अंश छह मिनट, ठीक है। यहाँ क्या बताएंगे? सैंतीस अंश छह मिनट। पहले ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा पहले ये वाला हिस्सा जम्मू कश्मीर में पड़ता था, मतलब ये कहा जाता था कि भारत का जो सबसे उत्तरी बिंदु है वो है जम्मू कश्मीर, लेकिन अब वर्तमान में जब से वो केंद्र शासित बन गया तो अब लद्दाख में है। तो ध्यान रखेंगे <coughs> जो इंदिरा काल है वो अब कहाँ है, लद्दाख में। ठीक है, एकदम सिस्टम से बता रहे हैं बाबू, और हर चीज समझाते चल रहे हैं। अब एक चीज समझेंगे फिर आप आते हैं वहीं पे, क्योंकि जरूरी है, अगर इस बात को नहीं समझेंगे फिर काम खराब हो जाएगा। देखिए ये बाबू कितना है, ये है अड़सठ, ठीक है, अड़सठ अंश है अगर माने तो, और ये कितना है सत्तानवे, ठीक है, ये कितना है सत्तानवे। अगर दोनों को घटा दे, माइनस कर दें तो देखिए कितना आएगा, नौ उनतीस, उनतीस अंश आ रहा है। अगर ये पॉइंट में जाएंगे तो ये लगभग तीस अंश के आसपास आएगा। मतलब गुजरात के समय में और अरुणाचल प्रदेश के समय में लगभग तीस अंश का अंतर है। अब जब अगर दोनों में तीस अंश का अंतर है तो ये कहा जा सकता है कि दोनों के समय में अंतर होगा, दोनों के समय में अंतर होगा। तो अगर जैसे हम जो अभी आपको बताए थे यहाँ पे आएंगे तो देखिए ये जीरो लाइन है, आगे चलते जाएंगे एक दो तीन चार ऐसे करके खींचते जाएंगे, तो हमारा यहाँ जो पहुंचेंगे तो वो अड़सठ था सबसे पश्चिम वाला, और इधर वाला सत्तानवे था। ये देखिए लगभग मैं बता रहा हूँ, बस समझा रहा हूँ। और बीच का अंतर निकाले थे तो उनतीस आ रहा था, अगर बीच का अंतर निकाले थे तो उनतीस आ रहा था, लेकिन अगर एग्जैक्ट निकालेंगे तो कितना आएगा, तीस आएगा। अब इस तीस के बारे में थोड़ा सा समझिए, अगर तीस के बारे में नहीं समझेंगे तो काम खराब हो जाएगा। कैसे समझ समझेंगे इस बात को, ठीक है। अब इस तीस के बारे में आपको समझना है। हम कह रहे हैं कि हमारी पृथ्वी जो है चौबीस घंटा में, हमारी पृथ्वी चौबीस घंटा में तीन सौ साठ अंश घूम जाती है, तीन सौ साठ अंश घूम जाती है। इसका मतलब है कि अगर हम ये कहें कि एक घंटा में हमारी पृथ्वी कितना घूमेगी, तो चौबीस अगर भाग दे देंगे तो कितना आएगा, पंद्रह। इसका मतलब है कि एक घंटा में हमारी पृथ्वी कितना घूमेगी, पंद्रह अंश घूमेगी। अगर एक घंटा में, तो एक घंटा को मिनट में, तो साठ मिनट बराबर पंद्रह अंश, पंद्रह अंश। अब जो रीत छोटी है उससे भाग दे दीजिए, अब अंश छोटा है तो भाग दिए, तो एक अंश बराबर अगर भाग देंगे साठ में पंद्रह से अगर भाग देंगे तो कितना आएगा, चार आएगा। अब चार क्या आएगा, मिनट आएगा, चार मिनट आएगा। तो एक अंश की दूरी तय करने में कितना समय लगता है पृथ्वी को, चार मिनट का समय लगता है।
चार मिनट का समय लगता है। इसका मतलब है कि इसके बीच का अंतर आपको कितना दिख रहा है, तो तीस का दिख रहा है। तो अगर तीस का ये दिख रहा है तो तीस अंश है, तो अगर एक अंश बराबर चार है तो तीस अंश बराबर कितना आ जाएगा, एक सौ बीस। या अब एक सौ बीस क्या हो गया, मिनट हो गया। तो एक सौ बीस को मिनट को अगर घंटे में चेंज करेंगे तो दो घंटा आएगा। इसका मतलब ये हो गया कि गुजरात का जो समय होगा और जो अरुणाचल प्रदेश के किबिथू का समय होगा, दोनों में लगभग दो घंटे का डिफरेंस होगा। दो घंटे का क्या होगा, डिफरेंस होगा। तो ठीक, दो घंटे का डिफरेंस होगा। इस दो घंटे को खत्म करने के लिए हम लोगों ने क्या करा, भारत के बीच से एक मानक समय रेखा खींची। तो भारत के बीच से क्या खींची हमने, एक मानक समय रेखा खींची। अब उस मानक समय रेखा के बारे में थोड़ी सी चर्चा करें। समझिए, जो भारत की मानक समय रेखा है, ऐसे देखिए, यहां से तो जा रही थी ये वाली सबसे पश्चिम वाली, यहां से जा रही थी सबसे पूरब वाली। तो क्या करेंगे, सबसे पूरब और सबसे पश्चिम के बीच से एक रेखा खींचेंगे, इसे एक रेखा खींचेंगे। अब ये कितने राज्यों से होके जाती है इसको हम समझ लेते हैं। तो ये हो गई हमारी बीच से जाने वाले साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर, ठीक है। ये भारत के पांच राज्यों से होके जाती है। ये भारत के पांच राज्यों से होके जाती है। कौन कौन से देखिए, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और यहाँ पे मिलेगा उड़ीसा और लास्ट में आंध्र प्रदेश। ये पांच राज्यों से होके जाती है, ठीक है। तो आराम आराम चल रहे थे तो आज क्लास थोड़ी लंबी हो गई है। ऐसा करते हैं कि फिर इसको कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन मिलेंगे कल। तब तक के लिए सबको जय हिंद।